पिछले साल फन स्टूडियोज एंटरटेनमेंट ने भारत में एक अनूठी और रचनात्मक किरदार लॉन्च की थी। यह बारबी, सिंड्रेला, एल्सा और अन्ना जैसे पात्रों के लिए भारत का जवाब है जो अमेरिका से आते हैं। इसका जवाब है भारत की पहली सुपर हीरोइन किरदार और उसका नाम है सुपर गर्ल तारा। सुपर गर्ल तारा भारत की पहली सुपर हीरोइन और फन स्टूडियोज एंटरटेनमेंट और फन किड्स इंडिया की क्राफ्ट है। एक काल्पनिक किरदार होते हुए भी तारा एक बहुत ही सशक्त किरदार है। यह बहुत ही कम समय में भारत में युवा लड़कियों और महिलाओं के लिए शक्ति और प्रेरणा का प्रतीक बन गई है। यह चरित्र पंच तत्व से बना है, एक अवधारणा जो भारत के वेद में निहित है। तारा एक रक्षक और उपचारक भी है और एक मजबूत और शक्तिशाली आवाज के साथ अंतिम पायदान पर खड़ी भारतीय महिलाओं को सशक्त बनाती है।
देखिए, ये है शॉर्ट एंड सिंपल जो हमारा प्रोसेस है सुपर गर्ल तारा ऑफ द ईयर, जो कि सुपर गर्ल तारा इंडिया की पहली सुपर हीरोइन है। जैसे बाहर हमारी बारबी है, सिंड्रेला है, तो हमने भारत की पहली सुपर हीरोइन सुपर गर्ल तारा जो कि पंच तत्व से बनी हुई है उसको लॉन्च कर दिया है। और साथ में वो एक प्रोटेक्टर भी है और एक हीलर भी है। और जो ये प्रोसेस है सुपर गर्ल तारा का, जो प्रोसेस है एक इनोवेटिव प्रोसेस है। ये कोई ब्यूटी पेजेंट का प्रोसेस नहीं है, ये कोई एक्ट्रेस सिलेक्शन का प्रोसेस नहीं है, ये एक super girl Tara, super girl super heroine का सिलेक्शन प्रोसेस है। जहाँ जो हमने आज से दो महीने पहले स्टार्ट किया था, इसको उसके बाद हमने काफ़ी ऑडिशंस किए, ऑनलाइन, ऑफलाइन, एएफटी में हुआ और जगह भी हुआ दिल्ली में, पूरे भारत से लड़कियों ने इसमें पार्टिसिपेट किया और आज दिल्ली में इसका हमने ग्रैंड फिनाले किया है जो ग्यारह अगस्त को हुआ है। और इसमें काफ़ी, इसमें टोटल आठ फाइनलिस्ट थी जिन्होंने पूरा अपनी मेहनत से, लगन से एक सुपर गर्ल तारा जो टाइटल है उसको पाने की कोशिश की। तो विनर्स में हमारे तीन विनर्स हैं। सबसे पहले जो who is द winner super girl Tara of द ईयर, she is सोनिया यादव, और दिल्ली से ही हैं। और जो फर्स्ट रनर अप है वो प्राची देशवार हैं और सेकंड रनर अप है हमारी प्रेरणा, जो कि भी दिल, जो एक्चुअली हरियाणा से हैं लेकिन वो दिल्ली में हिंदू कॉलेज में पढ़ती हैं।
INBCN NEWS के लिए नई दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।